शेमारू के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
कुछ बात समझ में आई? चौधरी साहब का नंबर मोहिनी के पास क्यों था? वो चौधरी साहब के बेटे विशाल के साथ गाना गा रही थी।
चलो इसे लड़का पसंद तो आया, आखिर उम्र भी तो हो गई है इसकी।
अच्छा, जो कल तक बिल्कुल बच्ची थी आज अचानक उम्र हो गई। जय हो नारी माँ, मैं आपको सैल्यूट करता हूँ।
अब आप जल्दी से चौधरी साहब से मिलकर शादी की बात कर लीजिए।
आखिर हो ना गुड़ दिमाग, कहाँ वो ए सी पी, कहाँ मैं हेड कांस्टेबल, हम दोनों समधी बनेंगे, सर पर पगड़ी बांधकर गले मिलेंगे। शादी की बात कर लो।
डैडी, किसकी शादी डैडी?
हाँ।
आप शादी करेंगे? माँ, माँ की सौत लाएंगे आप इस घर में?
अरे मैं तेरी शादी की बात कर रहा हूँ। ये विशाल के साथ तूने जो विशाल चक्कर चलाया है ना, उसका कुछ आगे पीछे का सोचा है या नहीं?
डैडी, मुझे मालूम था कि मेरी प्रेम कहानी में मोड़ जरूर आएगा, इसलिए मैंने अपने डायलॉग पहले से तैयार कर लिए हैं। डैडी, प्यार अंधा होता है, वो छोटे बड़े ऊंच नीच का फर्क नहीं देखता। और फिर मम्मी, ये तो हर लव स्टोरी में ऐसा होता है। सेठ करोड़ीमल की बेटी राधा हमेशा छोटे दर्जे के किशन से ही प्यार करती है। मम्मी, आपने वो सावन को आने दो पिक्चर देखी है?
नहीं बेटी, मैंने तो एक ही फिल्म देखी है, मदर इंडिया।
और इसीलिए आप मदर इंडिया जैसे हो गई हैं। डैडी, आपने इन्हें रोमांटिक फिल्म क्यों नहीं दिखाई?
अब तेरी फिल्म देख रही है ना, तेरी स्टोरी जो भी हो उसका दी एंड जूनागढ़ में होने वाला है।
ऊंची आवाज में बात मत करो मुझसे। तुम्हें ढील देने का नतीजा देख चुका हूं मैं। आए दिन झगड़ा फसाद। आज पुलिस स्टेशन के बाहर जो कुछ किया आपने, उसका मतलब समझते हैं आप?
सुनिए, जाने दीजिए, आखिर बच्चा है।
तुम चुप करो। तुम भी कसूरवार हो इसे इस हद तक पहुंचाने में।
डैडी, जिस गाड़ी से वो बूढ़ा आदमी कुचलकर मर गया, ये वही आदमी जिसे मैंने पुलिस स्टेशन के बाहर मारा। उस आदमी के हाथ में एक रिवॉल्वर भी था, लेकिन उसे पुलिस नहीं पकड़ पाई। एक एक खूनी सड़कों पर सरेआम घूमता रहा और आपकी पुलिस है कि सिर्फ।
तुम पुलिस को उसका काम मत सिखाओ। तुम्हें मेरी रेपुटेशन, मेरे नाम का कुछ ख्याल है कि नहीं?
आपको कितना ख्याल है डैड, हमारा और इस घर का मुझे पता है।
विशाल,
मां मुझे बोलने दे। डैड, आपको ख्याल सिर्फ अपने नाम और अपने पहचान का है। देखो देखो इस तस्वीर की तरफ, इससे आपका कोई रिश्ता है कि नहीं? ये आपका बड़ा बेटा विकास चौधरी, दो साल पहले पुलिस को उसकी कुचली हुई लाश मिली थी, जिसे एक्सीडेंट करार करके पुलिस ने उस केस से छुटकारा पा लिया। बोलिए डैड, अगर ये एक्सीडेंट था तो पुलिस अब तक उस कार, उस ड्राइवर का क्यों नहीं पता लगा सकी? और वैसे भी कैसी पुलिस, कैसा कानून, जब पुलिस कमिश्नर को खुद अपने बेटे की मौत का इंसाफ नहीं मिला तो भला एक आम आदमी को क्या इंसाफ मिल सकता है?
वो तेरा भाई बाद में है, पहले हमारा बेटा है। ये बाप है उसके। जा, चला जा यहाँ से। मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं, कोई शिकायत नहीं। मैं आपकी मुश्किल समझती हूँ। आप इसकी बात।
नहीं रेवती, विशाल ठीक ही कह रहा है। ये सच है कि मैंने काफी हद तक अपने आप को इस घर से काट लिया है। वक्त ही कहां दे पाता हूं मैं तुम्हें। इस शहर की हालत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है। कुछ गुंडा ताकतें हमारे कानून और व्यवस्था के साथ खिलवाड़ कर रही हैं। मैं बोलता तो रहता हूं कि सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है, सब कुछ कंट्रोल में है, लेकिन सच तो यह है रेवती कि सब कुछ हाथों से छूटता जा रहा है। मैं इतना उलझ गया हूं कि अपने बेटे की मौत तक को भुला चुका।
सलाम चौधरी साहब, सलाम। मुलाकात तो मैं आपसे ऑफिस में भी कर सकता था, मगर आप जानते हैं कि मैं अपने मामले कानून के दायरे के बाहर निपटाता हूं।
अच्छा किया खान जो दायरे के बाहर मिले हो, वरना इतनी बात कहने का मौका नहीं देता।
चौधरी साहब, आपके बेटे ने सरेआम हमारे आदमी को मारा है। उसने अपनी गुंडा ताकत दिखाई है।
देखो, मुझे पता है कि उसने किस आदमी को और क्यों मारा है।
हाँ हाँ, जिसे मारा है वो पादरी या पुजारी तो है नहीं, खूनी है, खूनी। तो निकाल दो उसके नाम का कागज, निकाल दो। मैंने तो कभी पुलिस को रोका नहीं, क्यों? और कोर्ट में गवाही अकेला विशाल ही तो देगा ना।
आप चलिए।
खान, मेरे साथ कुछ कानून की बंदिशें हैं, वरना तुम जैसों को तो
गोली मार देनी चाहिए, <laughs> भून देना चाहिए मशीन गन से। हाँ, ख्याल अच्छा है चौधरी साहब, लेकिन एक बात समझ लो, ऐसे ख्याल जब आते हैं ना तो समझो अपना बुरा टाइम आ रहा है।
तुम्हारे दिन अब भर गए हैं खान। मेरे हाथ तुम्हारे खिलाफ कोई सबूत ना भी लगे, लेकिन जिस दिन तुम मेरी बर्दाश्त की हद को छू गए, उस दिन मैं तुम्हारा वो हशर करूंगा कि तुम्हें अपने मर्द होने की गलतफहमी दूर हो जाएगी। चलो।
खान का दिल बोलता है कि तुम्हारे साथ कोई फसाना जरूर बनेगा।
डैडी,
Shut up! और तुमने कैसे सोच लिया कि तुम्हारी शादी हो जाएगी मेरे बेटे से? मुझे तो यह सब देवकी नंदन शर्मा का किया धरा लगता है। डिपार्टमेंट में तो तरक्की हो नहीं पाई उसकी, और अब मेरे बेटे से शादी करवाकर मेरा समधी बनना चाहता है। मेरा समधी, ए सी पी का समधी, हेड कांस्टेबल। मैं उसकी ट्रांसफर करवा दूंगा, जूनागढ़ भेज दूंगा उसे, जूनागढ़।
मैं जूनागढ़ नहीं जाऊंगा, मैं जूनागढ़ नहीं जाऊंगा, मैं जूनागढ़ नहीं जाऊंगा।
ये क्या हो गया है आपको? सोते जागते हर वक्त जूनागढ़ जूनागढ़ करते रहते हो। मुझे तो ये कोई भूत प्रेत का चक्कर लगता है। मौलवी साहब से मिलकर तावीज बनवा लो।
अरे तावीज बनवा लो अपनी बेटी के लिए। बुलाओ उसको, मैं कुछ पूछना चाहता हूँ।
पता नहीं कहाँ चली गई सुबह सुबह। आज बहुत खुश नजर आ रही। क्या?
हो गया ट्रांसफर, हो गया। अब तक तो लेटर भी टाइप हो चुकी होगी।
भगवान ही बचा सकता है मुझे। ए भगवान।
ये आठवां सोमवार है, आठवां। यहाँ के बारे में लोग कहते हैं कि सात सोमवार आने से मनोकामना पूरी हो जाती है। मैंने सोचा चलो आपसे एक सोमवार की भूल चूक हो सकती है, इसलिए आज फिर से आई हूँ। और मैंने कौन सा आपसे मोटर गाड़ी, बंगला या हीरे जवाहरात मांग लिए? मैंने तो सिर्फ अपना प्यार मांगा है। क्या तुम मुझे अपना नारी के आंचल में इतना सा सुख नहीं डाल सकते? देखो, अभी तक तुमने सिर्फ मेरी भक्ति देखी है, मेरा गुस्सा नहीं देखा। अगर मेरी मनोकामना पूरी नहीं हुई तो मैं इस चौखट पर अपना सर पटक पटक के पटक पटक के, हाँ तो मैं इस मंदिर में सर पटक पटक के जान दे दूंगी। मैं तो मर जाऊंगी, लेकिन तुम्हारी इमेज खराब हो जाएगी। और ये जो बेसन के लड्डुओं का भोग लगता है ना, अरे तरस जाओगे एक एक लड्डू के लिए। हाँ,
बस बस बस, और कितना धमकाओगी इन्हें? क्या बात क्या है, बहुत नाराज हो भगवान से?
वो क्या है माँ जी, मैं आपको माँ जी बोल सकती हूँ ना?
हाँ हाँ।
कहानी ये है माँ जी कि मुझे वो हो गया है, वही जो हर किसी को इस उम्र में हो जाता है।
क्या?
वही जो बॉबी में डिम्पल को हुआ था और पाकिज़ा में मीना कुमारी को।
क्या बेटी?
प्यार माँ जी, प्यार। माँ जी मुझे किसी से प्यार हो गया है। ये बात सच है ना कि प्यार एक मंदिर है, प्यार एक पूजा है। सच है ना माँ?
बिल्कुल सच है।
आपने भी ये पूजा की होगी ना माँ? हाँ। आप ध्यान यहाँ रखिए, मुझे लगा आप फ्लैशबैक में जाने वाली हैं। हाँ, तो मैंने प्यार करके कोई गुनाह तो नहीं किया ना माँ?
नहीं, कोई गुनाह नहीं किया।
हाँ, यही तो मैं कह रही थी डैडी से। वो बोलते हैं कि मेरी शादी उससे नहीं हो सकती, वो लड़का हमारी हैसियत से बहुत ऊंचा है ना। माँ जी, क्या प्यार हैसियत और ऊंच नीच देखता है? नहीं ना?
बिल्कुल नहीं।
यही तो मैं कह रही थी। क्या मैं आपके कंधे से टिक सकती हूँ?
हाँ हाँ, श्योर।
वो क्या है माँ जी, ऐसे मौके पर रोने के लिए एक कंधे की सख्त जरूरत होती है।
हम्म हम्म
माँ जी, एक भारतीय नारी अपने मन में एक ही बार किसी की तस्वीर बिठाती है ना?
हाँ बिल्कुल।
तो फिर मैं कैसे किसी और से शादी कर सकती हूँ? आखिर मैं तो एक भारतीय नारी हूँ ना।
हाँ, लेकिन वो लड़का है कौन?
ए सी पी चौधरी साहब का बेटा है वो, विशाल है नाम उसका। मेरे डैडी हेड कांस्टेबल हैं, देवकी नंदन शर्मा। वो कहते हैं कि शादी नहीं हो सकती, मगर माँ जी ये डिपार्टमेंट का मामला नहीं, दिल का है।
हम्म तुम्हारा केस तो भाई बहुत ही सीरियस है। मेरे घर चलो, सब ठीक हो जाएगा।
चाय बिना शक्कर के।
मुझे दो चम्मच शक्कर चाहिए। हा?
बहू है हमारी।
अच्छा अच्छा।
हम्म,
हा? बहू?
कैसी लगी?
हाँ, है तो खूबसूरत,
हाँ, हाँ, मैं मांगे हुए कपड़ों में हमेशा अच्छी लगती हूँ।
लेकिन ये कब और कैसे हुआ?
विशाल की पसंद है, अपनी देवकी नंदन जी की बेटी है।
अच्छा अच्छा, देवकी नंदन, देवकी नंदन शर्मा,
जी
वो अपने हेड कांस्टेबल?
जी।
हाँ, <laughs> इसे मैंने तो बहुत छोटी में देखा हुआ।
हाँ जी हाँ, गोद में खेली हूँ, आपके पिताजी बता रहे थे।
<laughs> चलो, विशाल ने बहुत बड़ा काम किया, हमारा काम आसान कर दिया। मगर है कहाँ वो? अबे उल्लू के पट्टे, हमारी बहू को अब तक छुपा कर क्यों रखा हुआ था हमसे? हाँ?
<laughs> चलिए अब इस शुभ काम में देर नहीं होनी चाहिए। क्यों? आप देवकी नंदन जी से मिलकर बात कर लीजिए।
हाँ।
मैं करूं भी तो क्या करूं? उसको समझाओ, इसको समझाओ और बेटे आए।
शर्मा जी
यस सर।
इधर आइए जरा, आपसे बात करनी है।
मुझसे सर?
हाँ हाँ, आप आइए इधर बैठिए, आगे नहीं पीछे बैठिए।
पीछे?
हाँ ड्राइवर, हेडक्वार्टर जाएंगे हम। चलो। मुझे आपसे ये उम्मीद नहीं थी देवकी नंदन जी कि आप ऐसे निकलेंगे।
लो हो गई बदली, हो गया ट्रांसफर।
हाँ बस हो गया ही समझो।
सर इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है, मैंने उसको बहुत समझाया लेकिन वो समझती नहीं है, बिल्कुल बेवकूफ। मैंने उसको कहा भाई मैं कहा आप कहा, मैंने उसे कितना डांटा, गालियां दी।
खबरदार जो उससे कुछ कहा तो वो हमारे घर की बहू बनने वाली है।
बहू? <laughs> तब तो हम समधी बन गए। <laughs>